उधारन पंद्रा एक कार का मूल्य 4,50,000 रुपए है पहले दो वर्षों में कार का अवमूल्यन 4 प्रतिशत वार्शिक दर्से एवं उसके पश्चात के दो वर्षों में अवमूल्यन 10 प्रतिशत वार्शिक की दर्से होता है तो चार वर्ष पश्चात कार का मूल्य बताईए उधारं 15 हल यहां कार का मूल्य है कार का मूल्य बराबर 4,50,000 रुपए अब मूल्यन की जो दर्व दी गई है वह पहले के दो वर्षों के लिए अलग और अगले दो वर्षों के लिए अलग है इसलिए हम अब मूल्यन के दर में अब मूल्यन दर जो है उसे पहले दो वर्षों के लिए प्रदर्शित करेंगे आरवन से तो यह दी गई है 4 प्रतिशत वार्षिक और समय जो है वह है समय N1 बराबर क्योंकि पहले दो वर्षों के लिए जो दर दी गई है वो 4 प्रतिशत वार्षिक है उसके पश्चात अगले दो वर्षों के लिए कहा जा रहा है कि अब मूल्यन की जो दर है अब मूल्यन दर जिसे हम R2 से प्रदर्शित करेंगे वह है 10 प्रतिशत वार्षिक और समय फिर से जो होगा वो दो वर्षों होगा लेकिन हम इसे दिखाएंगे N2 से और अब अभिष्ट मूल ग्याद करने के लिए हमारे पास सूत्र हो जाएगा अभिष्ट मूले बराबर वस्तू का मूल्य गुनित एक रिन आरवन बटे सो पुरे की घाथ N1 जो की पहले की दो वर्षों के लिए है और चूंकि अभिष्ट मूल्यन हो रहा है इसलिए रिनात्माक होगा और दूसरे के लिए हो जाएगा 1 माइनस आरवन बटे सो पुरे की घाथ N2 अब सभी का मान हम रख लेते हैं तो हमें प्राप्त होगा वस्तु का मूले जो दिया गया है वो है 4,50,000 गुनित आरवन का मान 4 प्रतिशत वर्षिक है याने की 4 बटे सो और N1 है 2 वर्ष गुनित एक रिन आरटू 10 बटे सो और पूरे की घाथ फिर से 2 वर्ष चलिए आगे हल करते हैं तो अभिष्ट मूले बराबर हमें प्राप्त हुआ है अभिष्ट मूले बराबर 4,50,000 गुनित एक रिन 4 बटे सो पूरे की घाथ 2 गुनित एक रिन 10 बटे सो पूरे की घाथ 2 इसे सरलतम रूप में लिखते हैं 50,000 और यहाँ पर इसे आप सरल करेंगे तो हम इसे लिख सकते हैं 4,100 को 1,25 पूरे की घाथ 2 गुनेत यहाँ हो जाएगा 10,100 याने की 1,10 पूरे की घाथ 2 इसे आगे सरल करते हैं हमें मिलेगा 4,50,000 और इसे हल करने पर मिलेगा 24 बटे 25 पूरे की घाद 2 गुनित यहाँ पर 9 बटे 10 पूरे की घाद 2 इसे आगे सरल करने के लिए अब हम लिख सकते हैं 4,50,000 गुनित 24 बटे 25 गुनित 24 बटे 25 क्योंकि घाद 2 है इसी प्रकार इसे भी लिखा जा सकता है 9 बटे 10 गुनित 9 बटे 10 अब इसे सरल करने पर यदि हम 10 के पहाड़े से इसे काटें तो सबसे पहले हमारे पास आ जाएगा 45,000 इसके पश्याद पुनह 10 से काटने पर हमें मिलेगा 4,500 25 से काटने पर 25 से कम 25 और ये कटेगा 180 बार में अब हमारे पास अंश में प्राप्त हो रहा है 180 गुनित 24 गुनित 9 गुनित 9 बटे 25 याने कि इसे हम लिख सकते हैं 7.2 180 में 25 से यदि भाग दे रहें तो 7.2 गुनित 24 गुनित 24 गुनित 9 गुनित 9 इन सबी का जो गुडन फल होगा वो हमें प्राप्त होगा 3,35,923.2 रुपे याने कि अभिष्ट मूल्य जो हमें प्राप्त हुआ है अभिष्ट मूल्य बराबर 3,35,923.2 रुपे इस प्रकार प्रश्न हल हुआ प्राप्त हुआ है